Students, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग पहले के इसके पिछले वीडियो में पढ़ रहे थे अलजेब्रा के बारे में। तो मैंने कुछ क्वेश्चंस दिया था। इन क्वेश्चंस को डिवीजन वाले प्रॉब्लम्स को सॉल्व अच्छे से कैसे करते हैं पूरे अच्छे तरह से आज के इस वीडियो में समझेंगे कि अलजेब्रा के डिवीजन के क्वेश्चंस को कैसे हम लोग इजीली वे में ईजी वे में सॉल्व करेंगे। सपोज मेरा एक क्वेश्चन है x square plus nine x plus twenty seven को डिवाइड करना है एक्स प्लस थ्री से। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे? तो x plus three को इधर ले लिए और हमने x square plus twenty seven ले लिया। अब सिंपली आपको देखना ये फर्स्ट वर्ड फर्स्ट लेटर जो है ये x है, यहाँ पे स्क्वायर है, तो कितना x चाहिए मुझे? एक x चाहिए, तो एक x simply पहले लेटर को ही देखना है, ज़्यादा कुछ नहीं देखना है। पहले लेटर को आपने देख लिया x into x x square, यहाँ प्लस प्लस तो क्या है प्लस, इसके आगे कुछ नहीं है मतलब प्लस है, इसके आगे कुछ नहीं है तो मतलब प्लस है। जब कुछ नहीं होता है तो इसका मतलब प्लस ही होता है। उसके बाद plus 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 three into x क्या हो जाएगा थ्री एक्स। अब साइन कन्वर्जन ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ साइन कन्वर्ट होकर माइनस हो जाएगा, ये मतलब ये जो पार्ट है, जो सेकंड पार्ट है हमारा, इसका साइन कन्वर्जन होता है तो माइनस हो जाएगा, तो कट गया और यहाँ माइनस हो गया तो eight nine x minus three x तो क्या हो जाएगा सिक्स एक्स। ये मतलब ये साइन, ये प्लस का जो साइन है वो सिंबल चेंज होकर माइनस हो गया, ठीक है। तो मतलब सेकंड वाला जो रो है, सेकंड वाला जो हमारा रो होता है उस रो का साइन कन्वर्जन होता है, और यहाँ ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन उतर गया। अब फिर से मुझे क्या चाहिए, पहला लेटर, इसका पहला लेटर क्या है एक्स तो ऑलरेडी है, तो हमारे पास सिक्स नहीं है, तो सिक्स नहीं है, तो इसके आगे आप साइन कैसे चूज करेंगे, ये कौन सा साइन होगा। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे देखना है इसके आगे कौन सा है, इसके आगे प्लस है, इसके आगे भी प्लस है, तो प्लस प्लस प्लस, तो उसके बाद six, six into x six x, plus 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 six three जा एटीन। अब साइन करूँगा माइनस माइनस, तो माइनस माइनस ये कट गया और ये माइनस करिएगा तो आपके पास आएगा रिजल्ट जो आएगा वो सेवन और टू नाइन आएगा, नाइन मेरा बच गया, तो ये हो गया हमारा रिमाइंडर, ये हो गया क्वेश्चन, ये डिविडेंड है, ये डिवाइजर है। तो इस तरह से आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये इस वीडियो में समझ में आ गया होगा कि डिवीजन कैसे सॉल्व करते हैं। अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट में मुझसे ज़रूर पूछें। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।